इस वीडियो में हम जानने वाले हैं दस Edible Plants के बारे में, जिन्हें हमें अपने घर में उगाना चाहिए। हर गार्डनर चाहता है कि उसके गार्डन में हर्ब्स और स्पाइसेस हों, जिसे किचन में यूज़ किया जा सके। प्लांट्स ना केवल हमें फ्रेश एयर देते हैं, बल्कि डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी में Edible Plants खाने को और भी डिलीशियस बनाते हैं। इन Edible Plants के को कच्चा या पकाकर दोनों ही तरह से खाया जा सकता है। Edible Plants हमारे लिए कई तरह से यूज़फुल हैं, जैसे ये हमें फ्रेश एयर देते हैं, इन्हें खाने से हमें विटामिन, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट मिलता है, जो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है। साथ ही हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। तो चलिए जानते हैं दस Edible Plants के बारे में। फर्स्ट है मिंट, जिसे पुदीना भी कहा जाता है। ये प्लांट पहले वेस्ट में ही ज़्यादातर उगाया जाता था, पर आजकल हर जगह जहाँ इसे पानी मिल जाए हर दिन, ये वहाँ आसानी से उग जाता है। इसमें अच्छी और स्ट्रॉन्ग सी महक आती है, जिसे दूर से ही स्मेल किया जा सकता है। इसे ड्राई कंडीशन में उगाना बहुत कठिन होगा, क्योंकि ये तेज़ सनलाइट को सहन नहीं कर पाता और बिना पानी के उग भी नहीं पाता। इस मिंट को बहुत से खाने की चीज़ों में यूज़ लिया जाता है, साथ ही बहुत सी पीने की चीज़ों में भी यूज़ लिया जाता है। जैसे मिंट की पत्तियों को बारीक काट कर पानी में मीठा या नमक के साथ समर में पिया जाता है। ये यूज़फुल है इनडाइजेशन में, स्टमक पेन में और ब्लड प्रेशर में। ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल प्लांट है। सेकंड है होली बेसिल या तुलसी प्लांट, जिसकी पूजा पूरे भारत में की जाती है। ये प्लांट हिंदुओं के लिए बहुत ख़ास है। माना जाता है कि हिंदू गो हिंदू गॉड श्री कृष्णा जी की तुलसी जी पत्नी हैं। तुलसी प्लांट ग्रीन और पर्पल लीव्स का होता है। इसमें कई मेडिकल प्रॉपर्टीज़ हैं जो कफ, कोल्ड, अस्थमा, कैस्ट्रोल और डाइजेशन को ठीक करने में यूज़ आती है। इस प्लांट की लीव्स, रूट और seeds different different medical purpose में यूज़ आते हैं। ये प्लांट बहुत ज़्यादा अच्छा प्लांट है जो हमें गार्डन में ज़रूर ही उगाना चाहिए। थर्ड है लेमन ग्रास, जो सजावटी पौधा है। इसे फुल सनलाइट, पोषण वाली लूमी सॉइल, हल्की गीली मिट्टी उगने के लिए चाहिए। ये प्लांट दो से चार फीट तक ऊंचा उगता है और इसकी ग्रीन टी भी बनाकर पी जाती है। साथ ही खाने में टेस्ट बढ़ाने के लिए भी यूज़ लिया जाता है। लेमन ग्रास से साबुन और टॉयलेट क्लीनर प्रोडक्ट भी बनाए जाते हैं। इसके खट्टे होने की प्रॉपर्टी के कारण इससे इंसेक्ट को भगाने के लिए घर में स्प्रे बनाई जाती है।
फोर्थ है स्वीट बेसल या सब्जा प्लांट। ये इजीली कहीं भी भारत में ग्रो हो जाता है बिना किसी केयर के। इस प्लांट के बीज में फाइबर और न्यूट्रिएंट्स जैसे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम और आयरन पाए जाते हैं। साथ ही ये ब्लड से शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। स्वीट बेसल का यूज़ सलाद और आइसक्रीम को डेकोरेट करने के लिए किया जाता है। ये हर साल बीज से अपने आप उगने वाला पौधा है, जिसे उगाने के लिए स्प्रिंग सीज़न, समर सीज़न के साथ फुल सनलाइट, हल्का पानी और वेल ड्रेन सॉइल चाहिए होती है। इस प्लांट की पत्तियाँ में मीठ मीठी होने के साथ हल्की खुशबू वाली होती हैं। इसका यूज़ खाने के ऊपर डेकोरेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। फिफ्थ है गिलोय प्लांट, जिसकी पत्तियाँ हार्ट शेप की होती हैं। इसे गुडूची या अमृता भी कहते हैं। इसे औषधि का आयुर्वेद में मतलब अमृता समान, अमृत समान है। इसे उगाने के लिए तेज सनलाइट और मीडियम रेनफॉल चाहिए। इस प्लांट को सूखे एरिया में भी उगाया जा सकता है जहाँ कम पानी हो। ये लो मेंटेनेंस और मेडिकल प्रॉपर्टी वाला पौधा है। इसे जादुई पौधा भी कहते हैं। जब मेडिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करें, जैसे कि गिलोय का जूस इम्यूनिटी बूस्ट करने और fever, anaemia, urinary tract disorder और डायबिटीज़ को ठीक करने में यूज़ आता है। सिक्स्थ है मीठा नीम और करी पत्ता। ये सब्जियों को चटपटा सा तड़का लगाने में यूज़ आता है। मीठे नीम को घर में लगभग सब लोग उगाते हैं। करी लीव भारत की सब सभी सब्जियों में यूज़ किया जाता है, जैसे दाल, सांभर, खमन, कढ़ी, छोले। इस प्लांट में आयरन और फोलिक एसिड है, जो हमारी स्किन और हेयर की हेल्थ के लिए अच्छा है। सेवन्थ है क्लोव्स प्लांट, जिसे हिंदी में लौंग भी कहते हैं। ये खाने में टेस्ट बढ़ाने में मदद करता है। इस प्लांट को ट्रॉपिकल क्लाइमेट के साथ न्यूट्रिएंट्स वाली लूमी सोइल उगने के लिए चाहिए है। लौंग का यूज़ भारत के हर घर में देखने को मिल जाता है। लौंग से निकला ऑयल दांतों की हेल्थ के लिए अच्छा है। इसमें बहुत सी मेडिकल प्रॉपर्टी हैं, जैसे एंटीऑक्सीडेंट। इसकी वजह से इसकी चाय बनाकर पी जाती है, जो बॉडी को डिटॉक्स करती है। लौंग एंटीसेप्टिक की तरह भी यूज़ किया जाता है। इसके पेस्ट बनाकर लगा, घाव पर लगाने से जल्दी आराम मिलता है। लौंग को हमारे खाने में ऐड करना हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है। ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को भी अच्छा रखने में मदद करता है। लौंग से स्वेलिंग भी कम होती है। एट्थ है थाइम्स। ये सदाबहार जड़ी बूटियों में से है।
जो अपनी खुशबू और सुंदर होने के कारण सबको अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। इसकी पचास से भी ज़्यादा वैरायटी देखने को मिल जाती हैं, जो अलग अलग खुशबू और डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ में मिलती हैं। इसकी लीव्स को तोड़कर खाने में डाला जाता है। इसकी, जिससे इसकी स्वादिष्ट खुशबू खाने के साथ मिलकर खाने को और भी टेस्टी बनाती है। इसकी खुशबू और इसमें पाए जाने वाले गुण लंबे समय तक रहते हैं, जिस कारण इसे फ्रेश या सुखाकर दोनों ही तरह से खाया जा सकता है। इसे सब्जियों के साथ साथ साबुन और स्किन रिलेटेड प्रोडक्ट बनाने में खुशबू के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें मेडिकल प्रॉपर्टी हैं जो कफ, स्टमक रिलेटेड इश्यू को ठीक करता है। थाइम ऑयल का यूज़ एंटीसेप्टिक की तरह भी किया जाता है। नाइन्थ है रोज़मेरी या गुल मेहंदी। यह एक सुगंधित सदाबहारी जड़ी बूटी है। इसके पत्ते सुई के आकार के होते हैं और ये पुदीने की फैमिली से बिलोंग करता है। इसका यूज़ किचन में खाने का फ्लेवर बढ़ाने के लिए यूज़ लिया जाता है। इसका टेस्ट हल्का सा खट्टा है जो खाने के ऊपर डाला जाता है, खासकर इटालियन खाने पर। इस प्लांट को उगाने के लिए फुल सनलाइट, सैंडी सॉइल और कैल्शियम वाली मिट्टी चाहिए है। इस पर अलग अलग कलर के फूल आते हैं, जैसे वाइट, पिंक, ब्लू और पर्पल। टेंथ है बैटल या पान, जो खाने के बाद खाने में यूज़ लिया जाता है। ये हार्ट शेप की लीव वाला प्लांट है जो भारत में आमतौर पर खाया जाता है। इसे उगाना बहुत सस्ता है। ये इजीली स्टेम कटिंग से ग्रो हो जाता है। ये बेल की तरह उगने वाला पौधा हमारे घर की दीवारों को और सुंदर बनाता है। साथ ही हमारी लाइफस्टाइल में कुछ हेल्थी खाना जोड़ देता है। पान में बहुत से न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो बॉडी को कूल रखने में मदद करते हैं। पान को खाने के साथ साथ भारत में हिंदू पूज हिंदू पूजा पाठ में भी यूज़ लिया, सदियों से यूज़ लिया जा रहा है। कुछ प्लांट खाने को स्वादिष्ट बनाने में और कुछ मेडिकल प्रॉपर्टी के साथ हमें हेल्थी रखने में यूज़ किए जाते हैं। साथ ही घर में प्लांट्स को उगाना घर को और डेकोरेटिव बनाता है। तो आज से ही आप स्टार्ट कीजिए अपना एडिबल गार्डन। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो और मेरी मेहनत कुछ अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके अगली आने वाली वीडियो मैं किस टॉपिक पर लाऊं ये सजेस्ट कीजिए।